हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप देख रहे हैं अपना YouTube channel beyourmoneymanager और आपके फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने से जुड़ी एक और जानकारी के साथ हाजिर हूं मैं, यानी आपका मनी मित्र रजनीश कांत। दोस्तों, ये तो हम में से ज्यादातर लोग जानते हैं कि साल में एक वित्त वर्ष में किसी खास सीमा से ज्यादा इनकम होने पर हमें इनकम टैक्स चुकाना होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर आप अपना मकान बेचते हैं, अपनी दुकान बेचते हैं या फिर जमीन बेचते हैं तो उससे जो मुनाफा होता है उस पर भी हमें टैक्स देना होता है? नहीं। तो आज हम इसी के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप मकान, दुकान या फिर खाली जमीन बेचते हैं और उससे जो मुनाफा होता है तो उस पर कैपिटल गेंस टैक्स हमें देना होता है। इसे कैपिटल गेंस टैक्स इसलिए कहते हैं कि इसे सरकार ने कैपिटल एसेट्स के रूप में शामिल किया है। कैपिटल एसेट्स के रूप में मकान, खाली जमीन या दुकान के अलावा सोना, चांदी, शेयर, म्यूचुअल फंड वगैरह भी शामिल किए गए हैं। तो मकान, खाली जमीन या दुकान अपने पास दो साल से कम समय के लिए रखी गई है तो उस पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स यानी एस टी सी जी टैक्स देना होता है। इसको हिंदी में अल्पकालीन पूंजीगत लाभ कर कहा जाता है। वहीं मकान, खाली जमीन या दुकान अपने पास दो साल से अधिक समय के लिए रखी गई है तो उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स यानी एल टी सी जी टैक्स देना होता है। इसको हिंदी में दीर्घकालीन पूंजीगत लाभ कहा जाता है। Short term capital gains tax के तहत मकान, जमीन, दुकान बेचने वाला जिस इनकम टैक्स स्लैब में आता है उसके हिसाब से उसे टैक्स देना होता है। इनकम टैक्स स्लैब का मतलब हो गया कि आप बीस प्रतिशत देते हैं इनकम टैक्स या तीस परसेंट देते हैं तो उसके हिसाब से आपको, अ, कैपिटल गेंस टैक्स देना होगा जमीन, दुकान या मकान बेचने पर हुए मुनाफे पर। वहीं long term capital gains tax के तहत इंडेक्सेशन के बाद बीस प्रतिशत टैक्स देना होता है। हालांकि पचास लाख रुपए तक टैक्स आप बचा भी सकते हैं। ये कैसे टैक्स बचाएंगे पचास लाख रुपए तक, हम आपको आगे बता रहे हैं। सबसे पहले हम आपको इंडेक्सेशन के बारे में समझा देते हैं। ये एक टेक्निकल टर्म है। इसको जब भी आप किसी टैक्स सलाहकार से मिलेंगे तो वो आपको इसके बारे में विस्तार से जानकारी देंगे, या फिर अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर के इसके बारे में हमसे पूछे, हम आपको विस्तार से बताएंगे। तो आप पचास लाख रुपए कैसे बचा सकते हैं जमीन, मकान और दुकान बेचने से हुए मुनाफे पर, इसको भी हम आपको बता देते हैं।
लॉन्ग टर्म गेंस टैक्स देने से कैसे बचे? तो मकान, दुकान, खाली जमीन की बिक्री से मिली रकम को दो साल के भीतर घर खरीदने या तीन साल के भीतर घर खरीदने के निर्माण में लगाना होगा। या तो घर खरीदिए या फिर तीन साल के भीतर घर के घर, किसी नए घर का निर्माण कीजिए तो आप बचा सकते हैं। इसके अलावा जमीन, मकान या दुकान की बिक्री से मिली पूरी की पूरी रकम अगर निवेश कर दी जाती है तो पूरे कैपिटल गेंस पर छूट मिलेगी, नहीं तो उतनी रकम पर टैक्स छूट का लाभ मिलेगा जितनी निवेश की जाएगी। प्रॉपर्टी यानी मकान, दुकान या खाली जमीन की बिक्री की तारीख से छह महीने के भीतर कैपिटल गेंस को कुछ खास कंपनियों के बॉन्ड में निवेश करने का भी विकल्प है। तो ये कंपनियां कौन-कौन सी हैं, ये हम आगे आपको बता रहे हैं। इन कंपनियों में National Highway Authority of India यानी NHAI, rural electrification company यानी REC शामिल हैं। तो इन बॉन्डों में 50 लाख तक की निवेश तक ही आप निवेश कर सकते हैं। अगर आपका मुनाफा 50 लाख से ज्यादा है तो जो अतिरिक्त है 50 लाख से उस पर आपको टैक्स छूट नहीं मिलेगी। इन बॉन्डों को अपने पास पांच साल से कम समय के लिए रखने पर कैपिटल गेंस टैक्सेबल होंगे, यानी पांच साल से ज्यादा रखेंगे तभी आपको कैपिटल गेंस टैक्स से मुक्ति मिलेगी। तो ये रही बात दोस्तों की मकान, दुकान और खाली जमीन बेचते हैं तो उससे हुए मुनाफे पर 50 लाख रुपए तक टैक्स कैसे बचा सकते हैं। तो बीयोरमनीमैनेजर में आज इतना ही, लेकिन अपने फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने के लिए देखते रहिए अपना YouTube channel be your money manager और पढ़ते रहिए Hindi financial blog beyourmoneymanager dot blogspot dot com. और हाँ, अपने इस यूट्यूब चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कोई सवाल हो तो सवाल पूछना, आलोचना करना, सुझाव देना मत भूलिएगा। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।